दोस्तों, चाहे आप बाइक चलाते हो या स्कूटी चलाते हो या फिर मोपेड चलाते हो या तो फिर सुपर बाइक चलाते हो, लेकिन helmet पहनना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। एक तो ट्रैफिक पुलिस से बचने के लिए, नहीं तो बहुत बड़ा चालान कट जाएगा। अभी तो helmet ना पहनने का हज़ार रुपये फाइन है, इससे भी ज़्यादा फाइन हो सकता है। और दूसरी बात, भगवान ना करे आपका कोई एक्सीडेंट हो जाए और आपको चोट लग जाए, हाथ पैर में चोट लग जाए तो हाथ पैर टूट सकता है, ठीक भी हो सकता है, लेकिन अगर सर पे चोट लग जाए तो इंसान को बचना मुश्किल हो जाता है। इसीलिए बाइक, स्कूटी या मोपेड चलाते वक्त हमेशा helmet यूज़ कीजिए, बल्कि helmet पहनना एक हैबिट की तरह बना लीजिए कि जब भी आप टू व्हीलर लेके निकलेंगे कि helmet पहनना ना भूलें, क्योंकि helmet आपकी ज़िंदगी बचा सकता है। और ऐसा वैसा सस्ता helmet मत खरीदिए, सही और लीगल helmet खरीदिए। लोग दो चार लाख की बाइक ले लेते हैं, लेकिन helmet के मामले में कंजूसी करते हैं, कोई सस्ता helmet यूज़ करते हैं, लेकिन helmet के वक्त कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। कुछ लोग स्टाइल पे ज़्यादा ध्यान देते हैं और स्टाइलिश helmet खरीद लेते हैं, सेफ्टी के तरफ उतना ध्यान नहीं देते, जबकि सेफ्टी के ऊपर सबसे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, इस video में आज हम जानेंगे helmet खरीदते वक्त हम लोगों को क्या-क्या देखना होता है, मजबूत, सही और लीगल helmet कौन सा होता है और हम लोगों को कौन सा helmet खरीदना चाहिए और ये helmet कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों, video पूरा देखिए और video अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक, comment, शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, helmet खरीदते वक्त सबसे पहले हम लोगों को देखना होता है ये helmet में आईएसआई मार्क है कि नहीं। आईएसआई यानी इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट से मान्यता प्राप्त helmet ही होता है लीगल helmet. इसीलिए आईएसआई मार्क जिस helmet में नहीं है वो helmet मत खरीदिए, इससे आपकी चालान कटेगी। और बिना आईएसआई मार्क वाला helmet ज़्यादा मजबूत नहीं होता और ये उतना ज़्यादा सेफ्टी नहीं दे सकता। आईएसआई मार्क वाला helmet अच्छी तरह से टेस्टेड होता है, बहुत ही मजबूत होता है, इसमें सेफ्टी ज़्यादा रहता है। दोस्तों, आइए अभी helmet की स्ट्रक्चर के ऊपर नज़र डालते हैं। नंबर वन पे आप देख सकते हैं helmet शेल। ये helmet की बाहर की कवर होता है और ये बहुत ही हार्ड होता है। नंबर टू पे है वेंटिलेशन। Helmet में बहुत छोटे-छोटे होल रहता है helmet की वेंटिलेशन के लिए। नंबर थ्री पे है शील्ड यानी फेस शील्ड। नंबर फोर पे ईपीएस लाइन। ये helmet की इनर शेल होता है, इसी के नीचे इनर पैड रहता है। नंबर फाइव पे है इंटीरियर सिस्टम और नंबर सिक्स पे चिन स्ट्रैप, जो helmet के नीचे की लाइन को कवर करके रखता है। आइए अभी देखते हैं helmet का वेट कितना होना चाहिए। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के मुताबिक helmet का वेट मिनिमम 700 ग्राम और मैक्सिमम 1.2 केजी होना चाहिए। Helmet अगर 700 ग्राम से कम वेट का होगा तो वो ज़्यादा मजबूत नहीं होगा, एक्सीडेंट के वक्त ज़्यादा जोर का प्रेशर सहन नहीं कर पाएगा और टूट जाएगा।
और 1.2 केजी से ऊपर अगर वेट होगा तो ये हमारी सेहत के लिए ठीक नहीं है। जो लोग रोज़ाना बाइक चलाते हैं और लॉन्ग टूर करते हैं, उन लोगों के लिए भारी helmet ज़्यादा देर पहनने से परमानेंटली गर्दन में परेशानी आ सकता है। और दोस्तों, helmet खरीदने के वक्त आप ज़रूर पहन के चेक कर लीजिए, आपकी सर के साइज के मुताबिक परफेक्ट होना चाहिए। ज़्यादा टाइट helmet भी परेशानी ला सकता है और ज़्यादा लूज helmet भी परेशानी ला सकता है। इसीलिए ठीक तरह से पहन के जब भी कंफर्टेबल महसूस करें तभी उस helmet को लेने की सोचिए। और हमेशा फुल फेस helmet यूज़ कीजिए, क्योंकि फुल फेस helmet में आपका पूरा सर और मुंह कवर्ड रहता है, क्योंकि ये helmet आपको पूरी तरह से सेफ्टी देता है। और भी बहुत कुछ आपको बारीकी से चेक करना है। Helmet की फेस सील में कोई स्क्रैच तो नहीं है, helmet की स्ट्रैप, स्ट्रैप की लॉक, सब कुछ आपको बारीकी से चेक करना है। और स्ट्रैप को हाथ से खींच के भी देख लेना, इसकी सिलाई तो नहीं निकल रहा है, क्योंकि खुदा ना खास्ता अगर कोई एक्सीडेंट हो जाए तो आपकी सर में चोट लगना नहीं चाहिए। वैसे तो आईएसआई मार्क वाला helmet अगर आप लेते हैं तो आपको उतना कुछ देखना नहीं पड़ता है, फिर भी आपको सब कुछ बारीकी से चेक कर लेना चाहिए। आइए अभी देखेंगे helmet कितने प्रकार के होते हैं। यह है हाफ helmet. ये साइज में छोटा होता है और लेडीज़ लोग इसे यूज़ करते हैं और ये इजीली स्कूटी के डिक्की में आ जाते हैं। इसमें वाइजर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन हाफ helmet में आपकी पूरा सर कवर नहीं होता, इसीलिए हाफ helmet पहनना भी मना है। हाफ helmet पहनने से आपकी चालान कट सकता है। नेक्स्ट आते हैं थ्री क्वार्टर helmet. इसे ओपन फेस helmet भी कहा जाता है। इसमें सर, कान सब अच्छी तरह से कवर रहता है, सिर्फ सामने की तरफ आधा कवर रहता है, फुल फेस कवर नहीं रहता है, इसीलिए फेस में चोट लगने का चांसेस रह जाता है। फिर आता है फुल फेस helmet. ये helmet सबसे ज़्यादा सेफ्टी देता है, क्योंकि इसमें आपकी सर, कान, चेहरे की सामने की तरफ, यहाँ तक कि गर्दन के ऊपर तक पूरा कवर्ड रहता है। और वाइजर बंद कर देने से हवा भी नहीं लगता, हवा का कोई डिस्टर्बेंस नहीं आता, कंफर्टेबल भी महसूस होता है। ये फुल फेस helmet ही अभी रिकमेंड किया जाता है, क्योंकि किसी भी हादसे के वक्त ये helmet आपकी फेस और सर को पूरी तरह से सेफ्टी दे सकता है। फिर आता है फ्लिप अप helmet. ये helmet आप ओपन फेस और फुल फेस दोनों तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी पूरी तरह से कवर्ड रहता है। आप अगर चाहे तो इसकी सामने की कवर पूरा उठा सकते हैं और इससे आपकी फेस पूरा ओपन हो जाता है। इसमें भी आपको सेफ्टी बराबर मिलता है। और लास्ट में देखेंगे ऑफ रोड helmet. जो लोग ऑफ रोडिंग करते हैं, धूल मिट्टी से गुजरते हैं, कचरे से गुजरते हैं, जंगलों से गुजरते हैं, एडवेंचर में जाते हैं, उन्हीं लोगों के लिए स्पेशली बनाया गया है ये ऑफ रोड helmet. ये helmet धूल मिट्टी कचरा अच्छी तरह से सहन कर सकता है। इस helmet को इस तरह से बनाया गया है, धूल मिट्टी कचरे से गुजरने के वक्त आपकी helmet के अंदर कुछ नहीं जाएगा और आपका सर भी ठंडा रहता है। तो दोस्तों, इन्हीं हेलमेटों से आपको चूज करना है आपकी helmet जो आपके लिए बेहतर लगे। आपको ध्यान रखना है आप किस पर्पज से two-wheeler चलाते हैं, उसी के हिसाब से आप अपना helmet चूज कर लेना और बारीकी से चेक भी कर लेना। तो दोस्तों आज इतना तक, फिर मिलेंगे किसी दूसरे video में।
ये video अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक, comment, शेयर ज़रूर करें।